बच्चो इस यूनिट में हम द्रफ के गुणों के बारे में चर्चा करते आ रहे हैं पिछले चैप्टर में हमने द्रफ के mechanical properties यानि कि यांत्रे गुणों के बारे में चर्चा की और इस चैप्टर में हम द्रफ के यानि मैटर के थर्मल प्रॉपर्टीज यानि की तापिय गुणों के बारे में चर्चा करेंगे तापिय गुण यानि ऐसे गुण जो ताप से संबंदित हो तो सबसे पहले हमें ताप को जानना जरूरी है ये ताप क्या है? कैसे उत्पन होता है? इसका कारण क्या है? इसको अच्छी से समझने के लिए हमें को धारण लेते हैं माल लीजिए मेरे घर में कुछ महमान आये हैं और मैं उनके लिए चाय बनाती हूँ मैंने पानी लिया, दूट डाला, चाय की पति डाली चाय इच्छी बनाने के लिए मैंने उसमें अद्रक भी डाल दी मैंने मस्त अद्रक वाली मसालेदार चाय बनाई और मैंने उनको सर्फ भी कर दिया, एक-एक कप लेकिन मेरे चाय में एक कमी रह गई बताईए क्या? मैं तो शक्कर डालना भूली गई थी उसका भी उपा है, शक्कर बातने भी डाली जा सकती है घोला जा सकता है अब मैंने उनसे पूछा, एक ने कहा मुझे ऐसे ही चाय चल जाएगी उन्हेने बिल्कुल शक्कर ने ले दूसरे ने एक चमउच शक्कर माँगी तीसरे ने दो चमच शक्कर मांगी च्वाते ने तीन चमच शक्कर मांगी तो बताइए क्या सभी के लिए मेरी बनाई हुई चाय का स्वाथ एक ही होगा? नहीं क्या फरकाया होगा चाय के स्वाथ में? एक चाय जिसने शक्कर ली नहीं थी उसे फीकी लगी होगी जिसने एक चमच ली थी उसे थोड़ी मीठी दो चमच वाली को और ज्यादा मीठी तीन चमच वाले को तो बहुत ज्यादा मीठी लगी होगी वेकि एक ही कप चाय थी तो शक्कर एड़ करने से चाय के मिठास में प संबंध जैसा है वैसे ही संबंध ताप और उश्मा का है ताप भी एफेक्ट है जो उत्पन्न होती है उश्मा के कारण यानि कि उश्मा कौज है कारक है जिसका प्रभाव ताप होता है किसी भी पदार्थ को हम उश्मा देते जाते हैं तो उसके ताप में वृद्धि होती है यदि उसका द्रवेमान समान है कोई भी वस्तू का द्रवेमान समान है जैसे कि हमने सभी को एक कप चाय सर्फ की थी और इसलिए जब इसी एक कप चाय में हमने अलग-अलग क्वांटिटी के शुगर डाला तो उसके मिठास में परिवर्तन हुआ सेव वैसे ही यदि किसी वस्तू का द्रवेमान समान है हमने अलग-अलग वस्तू इली है मतलब उसके द्रवेमान समान है और यदि हम उसमा देते जा रहे हैं तो किसमे वृद्धी होगी उसके ताप में तो सीधी सी शब्द में हम कहें जो संबन शक्कर का मिठास के साथ होता है यानि कि शक्कर डालते जाएंगे मिठास बढ़ती जाती है से वैसे ही संबंद उश्मा का ताप के साथ होता है बच्चों यह सरल सा उधारण मैंने आपके सामने रखा क्योंकि शक्कर और मिठास को आप अच्छी तरह से जान चुके हैं लेकिन आप उश्मा को देख नहीं पाते हैं इसलिए आप उश्मा के उधारण को इतनी आसानी से नहीं समझ पाते हैं इसलिए मैंने कैसा उधारण लिया था जिससे की वह आसानी से समझ मैं पर उश्मा और शक्कर दोनों में फर्क है क्या फर्क है जो शक्कर है वो पदार्थ है द्रव है मैटर है एक अंगरंड करती है जिसका जो पर उश्मा की बात करें तो उश्मा उरजा है और ऊश्मा जिसके कारण किसी भी पदार्थ के गरमाहट यख थंड़का बोध होता है उसकी पहचान होती है यह किसी वस्तू को आ shows उश्मा देते जाते हैं, उसके ताप में वृद्धी होती है, तो वस्तु कैसी लगेगी? गरम लगेगी, यदि उश्मा लेते जाते हैं, उसके ताप में कमी आते जाती है, तो वस्तु ठंडी लगेगी, मतलब उश्मा उर्जे के कारण हमें किसी वस्तु की गरमाहाट और ठ हंड़क का बोध होता है अब आये बात करते हम ताप के उपर यह ताप क्या है एक्चुली बच्चों ताप को समझने के लिए हम एक और उधारण ले लेते हैं माल लेजिए आपके पास एक ग्लास में गुंगुना पानी है मतलब इतना गरम है कि उसको आप आसानी से पी सकते है और एक ग्लास हमने और रखा है जिसमें एकदम फ्रिज्च से निकला हुआ चिल्ड पानी है अब इन दोनों को मैं कंपेर करने बोलूं आपको तो आप कहेंगे कि वह गुनगुना पानी गरम है एक्चुली वह गरम नहीं है इतना नॉर्मल था वह कि उसको आपासानी से पी सकरत है लेकिन जब थंडे वाले ग्लास से अपने कंपेर किया तो आपने कहा कि वह गरम है लेकिन मान लीजिए मैं ऐसे एकदम उबलता हुआ पानी एक ग्लास में और डाल दो उसको तो पीने लाइक नहीं है वह पीनी सकेंगे लेकिन उस गुनगुने पानी को जब मैं उस खौलते हुए उबलते हुए पानी से कंपेर करने को कहूं तो आप कहेंगे वह गुनगुना पानी ठंडा है और वह उबलता हुआ पानी गरम है तो वह जो गुनगुना पानी आपने लिया था वह थंडे वाले पानी की तुनला में घरम हो गया और उस उबलते हुए प गरमाट और फंड़क का जो एएसास होता है वो केवल तुल्नात्मक होता है और तुल्नात्मक ज्ञान सतिक नहीं होता वह सहीं नहीं होता वीकि है जैसे अभी आपने वो गुल गुलने पानी को कभी करम बोलदिया कभी ठंड़ा अधैं तो वासाथ वह क्या था उसका नौलेज हमको नहीं हो पाता और वैसे भी यह जो एहसास है गर्माट और ठंडा का यह परसंट टू-परसंट वेरी करता है अब देखे होंगे बच्चों जब आप नहाने के लिए पाने इस्तमाल करते हैं कोई नौर्मल वाटर से नहा लेता है कोई बहुत गरम से आसानी से लेता है उसको गरम नहीं लगता जबकि हम उसको छूते हैं तो लगता है वह बहुत गरम है तो एक्चुली यह सारा चीज तुलनात्मक ज्ञान देता है और यदि हमको सटीग ज्ञान चाहिए तो फिर हमें उस वस्तू का मापन करना पड़ेगा उस फिजिकल क्वांटिट है ताप मान जो किसी वस्तू की एक्चुल अवस्था को बताती है उसकी एक्चुल गर्माहाट और ठंडक की अवस्था को बताती है उसका बोध कराती है तो यहां पर मैंने एक शब्द इस्तमाल किया अवस्था तो ताप क्या है बच्चों अवस्था है स्टेट है एक ले यह imagination हो जाएगा कि पानी उबल रहा होगा तो यह हमने एक मान दे दिया उस मान के अधार पर आप जान जाते हैं कि उस पानी की अवस्था कैसी होगी और मैं कहूंगे इस bottle में 100 degree Celsius में पानी आप फटा-फट पी लीजिए आप पिएंगे नहीं क्योंकि आपको idea हो चुका है कि वह पानी किस अवस्था में होगा वैसे ही यदि मैं कहूं कि अब 0 degree Celsius पे है और आप इसको पी ओ तब भी आपनी पी पाएंगे क्योंकि 0 degree Celsius मतलब होता है पानी का जम जाना यानि बर्फ में बन जाना तो क्या आप उसको पी पाएंगे तब तो आप उसको खाँ पाएंगे चबा चबा कर तो इसलिए किसी भी वस्थू की अवस्था को जानने के लिए एक सटीक मान की अवशक्ता होती है और उसी मान को हम कहते हैं ताप मान यह वस्थू की गर्माहाट और ठंडक की अवस्था का बोध कराता है अब आई यह देखते हैं यह उश्मा और ताप में क अब इसको हम थोड़ा और फोकस करते हैं, उश्मा को मैंने बताया ये कारक है, जिसके कारण ताप उत्पन्न होता है, तो ताप एफेक्ट है, उसका प्रभाव है, अब इसको और अच्छे से समझने के लिए एक और उधारन लेते हैं, मान लिजे, आपके पास दो बकेट हैं, और दोनों में पानी भरा हुआ है, एक में पानी का स्तर अधिक है, और दूसरे में पानी का स्तर कम है, अब इन दोनों बकेट को मैं नीचे से एक पाइप लगा कर जोड़ देती हूं, यदि नीचे से पाइप लगा कर जोड़ दिया जाता है तो बताईए क्या होता है पानी एक बकेट से दूसरे बकेट में प्रवाहित होने लगता है फ्लो होने लगता है किससे प्रवाहित होगा जिसमें पानी का स्थर अधिक है और कहां पर प्रवाहित होगा जिस बकेट में पानी का लेवल कम है यानि हाइयर लेवल से लो तोनों बकेट का लेवल बराबर ना हो जाए इस experiment को आप खोद भी करके देख सकते हैं बकेट के जएक कोई भी दो बरतन ले सकते हैं जिसको अगर नीचे से जोड़ा जाए पाइप के जरीए किसी भी साहता से तो देखिएगा आप दोनों का लेवल बराबर हो जाता है और पानी का प्रवा कहां से होता है हाईयर लेवल से लोवर लेवल तर अब मान लीजे हमारे पस दो वस्तुएं है एक का तापमान अधिक है और दूसरे का तापमान कम है अब इन दोनों को एक दूसरे के संबर्क में लाया जाता है तो यहाँ पर प्रवा होगा उश्मा का उश्मे कूर्जा है और यह प्रवा होगा हाईयर तापमान हाईयर टैंपरेचर वाली वस्तु से lower temperature वाली वस्तु तक और यह प्रवह कप तक होगा जब तक दोनों ही वस्तु का temperature बराबर ना हो जाए यहां पर हम बात कर रहे हैं temperature की जपा अब दोनों को में प्रवाज शुरू होगा तो दोनों का लेवल बराबर हो जाएगा लेवल मतलत दोनों का इस टर्बहले बड़ी बाल्टी में जादा पानी आएगा चोटी बाल्टी में कम पानी अए लेकिन दोनों का level बराबर होगा, सेम वैसे ही, यहां पर वस्तू की capacity के अनुसार, यहां पर उसकी heat capacity होगी, जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे, तो उसकी heat capacity जितनी होगी, उसके अनुसार, उसमें ऊर्जा की मात्रा, उश्मा की मात्रा अलग-अलग होगी, लेकिन द प्रवाह मतलब दोनों का तापमान से हैं तो यहां पर दोनों वस्तुओं का तापमान एक जैसा हो जाएगा यदि दोनों को संपर्क में लाया जाए और यह प्रवाह कहां से शुरू हो रहा था उच्य ताप वाली वस्तू से निम्न ताप वाली वस्तू तो इस प्रकार हम उ प्रिभाशा दे सकते हैं जैसे कि उश्मा एक उर्जा है जिसका प्रवाह तापमान के अंतर के कारण होता है और यह प्रवा कब तक होता है जब तक दो वस्तुएं जो आपस में संपर्क में हैं जिसके तापमान में अंतर हैं इन दोनों का तापमान बराबर ना हो जाए पहले हमने क्या बोला था कि उश्म में एक उर्जा है जिसके कारण किसी वस्तू में गर्माहट या ठंडेपन का बोध होता है तो इस प्रकार हम उश्मा को अलग-अलग तरीके से परिभाशित कर सकते हैं अब तापमान को कैसे परिभाशित करेंगे तो ताप किसी भी वस्तू की वहाँ अवस्था है जो यहाँ डिसाइट करती है कि उश्मा का प्रवाह किस वस्तू से किस वस्तू में होगा यदि दो वस्तु को आपस में संपर्क में लाया जाए तो इतना तो कांफॉर्म है कि उश्मा का प्रवाह उच्चे ताप आली वस्तु से निन्न ताप आली वस्तु क्यों रोगा और कब तक होगा जब तक दोनों का तापन बराबर ना हो जाए तो इस प्रकार बच्चों हम अलग अलग तरीके से ताप को उश्मा को परिभाशित करते हैं लेकिन बेसिक कॉंसेप्ट वही है इन दोनों के संबंद को हमको जानना जरूरी है और यह एक दूसरे से किस प्रकार जोड़े हुए है तभी हम द्रफ के ताप ये गुणों को अच्छी तरह से समझ पाएंगे तो चलिए बच्चों उश्मा और ताप में अंतर देखते हैं ताप और उश्मा में अंतर उश्मा ताप यह एक प्रकार की उर्जा है जिसके कारण गर्माहाट और ठंडेपन का अनभव होता है यह किसी वस्तु की गर्माहाट और ठंडेपन की माप है इसका ऐसा ही मातरक जूल है इसका ऐसा ही मातरक कैल्वीन है यहां एक कारण है यह उश्मा का प्रभाव है दो वस्तुओं का ताप समान होने पर भी उसमें उश्मा की मात्रा भिन्न भिन्न हो सकती है दो वस्तुओं में उश्मा की मात्रा समाल होने पर उनके ताप भिन्न भिन्न हो सकते हैं किसी वस्तु में नहीत उश्मा उसके द्रव्यमान, ताप और प्रकृती पर निर्भर करती है किसी वस्तु का ताप उसमें नहीत उश्मा की मात्रा पर निर्भर करता है दो वस्तुों को मिलाने पर कुल उश्मा प्रतेक वस्तु की उश्मा के योग के बराबर होती है विभिन्य ताप वाली दो वस्तुों को संपर्क में रखने पर उनका उभए निष्ठ ताफ दोनों ताप़ों के बीच कोई ताप होता है अब चलिए हम उश्मा और ताप के मात्रकों के बारे में चर्चा कर लेते हैं क्योंकि मात्रक बहुत important quantity होती है ये किसी भी physical quantity की पहचान होती है उसकी identity होती है क्योंकि मात्रक देखते ही हम किसी भी physical quantity की बहुत इक राशी के बारे में अंदाजा लगा सकते हैं सिराशी के बारे में चर्चा कर रहे हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं ताप की बच्चों हमारे पास जो ऐसाई यूनिट्स हैं टोटल हमारे पास नाम के अधार पर जितने भी मात्रक होते हैं वो सारे कैपिटल लेटर से दर्शाय जाते हैं अब उश्मा का मात्रक देखते हैं जैसे कि हम चर्चा किये हैं उश्मा क्या है उर्जा है तो जो उर्जा का मात्रक होगा वहीं उश्मा का मात्रक होगा इसलिए उश्मा का ऐसा ही मात्रक जूल होता है पर वहवारिक तौर पर हम इसका CGS मात्रक के योज़ करते हैं और CGS पद्धती में उश्मा का मात्रक कैलोरी होता है बच्चों, प्रयोगों त्वारा यह देखा गया है कि भिन भिन तापों पर 1 ग्राम शुद्ध पानी के ताप को 1 डिगरी सेलसियस बढ़ाने के लिए जो उश्मा की मात्रा होती है, वो भिन भिन होती है। लेकिन सभी वेग्यानिकों ने सर्व सम्मती से एक डिग्री सेलसियस ताप वृद्धी के परास को 14.5 डिग्री सेलसियस से 15.5 डिग्री सेलसियस मान लिया है और इसलिए जब हम कैलोरी को परिभाशित करते हैं तो इसी ताप को ही हम लेते हैं और इस प्रकार ये जिन कैलोरी की परिभाशा देखें तो एक ग्राम जल के ताप को 14.5 डिग्री सेलसियस से 15.5 डिग्री सेलसियस तक अर्थाथ 1 डिग्री सेलसियस बढ़ाने के लिए अवश्यक उश्मा की मात्र को एक कैलोरी कहते हैं और एक कैलोरी बराबर 4.186 जूल होता है या फिर हम इसको लिख सकते 4.2 जूल मतलब हम राउंड आप करके लिख देते हैं जब हम numerical questions solve करते हैं तो वैसे हम उश्मा का और बड़ा मातरक भी यूज़ करते हैं जैसे कि किलो कैलोरी और हम जानते हैं एक किलो कैलोरी बराबर होत अब उश्मा का वी मिय सूत्र क्या होगा वही जो उर्जा को होता है वही जो कार्य को होता है कार्य और उर्जा दोनों का मातरक भी एक है दोनों का वी मिय सूत्र भी एक है और वही मातरक हम उश्मा के लिए इस्तमाल करते हैं यानिकि M L स्क्वेर T-2 बच्चों ये सूत्र और वीमिय सूतर हमें जानना बहुत जरूरी होता है क्योंकि जैसे कि मैं हर चेप्टर में आपको बताते आ रही हूं कि कॉम्टिटिव एक्जाम में चाहे मेडिकल हो चाहे इंजिनिरिंग की तियारी आप कर रहे हो तो कोश्चन आते हैं वीमिय सूतर के उपर तो इस तरही स आप हर चेप्टर में कुछ पटिकुलर टॉपिक्स के वीमिय सूतर याद रखते चले जाएंगे तो यह आपके लिए आगे की तयारी में हैल्फुल होगा और अभी हमने उश्मा के उपर इतनी चर्चा की कि उश्मा ताप के अंतर के कारम प्रवाहित हो रही है यानि कि उ उच्चिताप वाली वस्तू से निम्नताप वाली वस्तू के प्रवाहित हो रही है तो चलिए मुझे यह बताईए कि उश्मा कैसी राशी है सदीश या अदीश जनरली हम कनफ्यूज हो जाते हैं कि उश्मा उच्चिताप वाली वस्तू से निम्नताप वाली वस्तू में प्रवाहित हो रही है मतलब इसकी एक निश्चित दिशा है और यही सोच कर हम उश्मा को सदीश राशी कह देते हैं यानि कि वेक्टर कॉंटिटी लेकिन उश्मा अदीश राशी है विएकि उश्मा क्या है बेसिकली हम देखें तो उश्मा तो उर्जा कहीं रूप है और इसलिए उश्मा अदीश राशी है और इस प्रकार हम उश्मा और ताप के बारे में अब बहुत कुछ जान चुके हैं पर इस शाप्तर में हमें किसी भी द्रव के ताप ये गुणों के बारे में चर्चा करनी है तो चलिए अब हम ताप के उपर फोकस करते हैं उश्मा को जानना इसलिए जरूरी था क्योंकि ताप तो उश्मा से रिलेटेड है उसी कोई प्रभाव है लेकिन अब तापिये गुणों के बारे में जानने के लिए हम ताप के बारे में चर्चा करते हैं बहुतिकी में वह शाखा वो ब्रांच जिसमें हम ताप के बारे में अध्यन करते हैं ताप को कैसे मापा जाता है उसे हम कहते के नाम से जानते हैं बच्चो थर्मामीटर तो आपने देखा होगा जब आप हॉस्पिटल जाते हैं और डॉक्टर आपको थर्मामीटर देता है और जैसे थर्मामीटर में 100 से ऊपर बताता है यानि कि 101 तब डॉक्टर कहता है आपको तो तेज फीवर है और उसके बाद वह ट्रीटमेंट चुरू कर देता है आपको धेर सारी दवाई या इंग्जेक्शन दी जाती है बुखार 101 डिग्री है यह तो सिर्फ ताप का मान है लेकिन उसका एक मात्रक भी होगा क्या आपने गौर किया है कि 101 अगर हम बुखार बोल रहे हैं उसके बाद आप कौन सा मात्रक कि उसकरते हैं शायद आपने इसको गौर नहीं किया होगा लेकिन यह जो मापन है यह डिग्री फैरंहाइट में होता है लेकिन अभी मैंने आपको थोड़े देर पहले बताया था कि तापका ऐसा ही मात्रक तो क्यल्वीन होता है लेकिन यहां पर हम फैरनहाइट चब दिस् हमने जो बात की थी कि तापका ऐसा ही मात्रक केल्वीन होता है तो यह सारे क्या है डिग्री फैरनाइट डिग्री सेल्सियस एक्ष्वली बच्चो यह भी तापके मात्रक ही है हम तापको चार अलग-अलग पैमाने में नापते हैं चार अलग-अलग साइंटिस्ट ने के अधार पर चार अलग-अलग पैमाने हैं तो चलिए देखते हैं कि इन पैमानों में क्या अंतर है और उसके बाद हम देखेंगे कि इन सभी पैमानों में क्या संबंध है यह चार अलग-अलग पैमाने चार अलग-अलग साइंटिस्टों के अधार पर दिये गया हैं सबस के वग्यानिक परन्हेट के द्वारा विश्कार किया गया तीसरा डिग्री रियुमर इसे फ्रांस के वग्यानिक रियुमर के द्वारा विश्कार किया गया था और जो ऐसा ही पद्दती में स्विकृत है यानि कि कैल्विन पैमाना इसे इंग्लेंड के वग्यानिक कैल्विन के द्वारा विश्कार किया गया था इन चारों वैज्णिकों ने ताप के इस पैमाने को बनाने के लिए दो इस्तिर बिंदू लिए एक lower fixed point जिसे हम अधो बिंदू कहते हैं और एक upper fixed point जिसे हम हिंदी में उर्द वो बिंदू के नाम से जानते हैं actually इन चारों वैज्ञानिकों ने जल के ही आधार पर ये दो बिंदुएं फिक्स की जल जहां पर जमने लगता है यानि उसका freezing point इसे उन्होंने lower fixed point बना लिया और जल जहां पर उबलता है भाप में convert होता है उसे उन्होंने अपर fixed point बना लिया यानि कि उर्धव बिंदु बना लिया अब देखते हैं इन चारों पैमानों में इन बिंदुओं का मान क्या क्या है सबसे पहले हम देखते हैं degrees centigrade में यह degrees Celsius में बच्चो degrees Celsius को हम degrees centigrade पैमाना भी कहते हैं यह दोनों एक ही पैमाने को ही represent करते हैं और जब आप इसे represent करेंगे तो degree लिखेंगे और उसके बाद आप C से दर्शाएंगे इसमें जो lower fixed point होता है वो 0 degrees Celsius होता है जो हम commonly use करते हैं जल का ही मांग यानि जल का freezing point यह 0 degrees Celsius ही हम जानते हैं तो यह स्टार्टिंग पॉइंट हो गया lower fixed point हो गया और जल का boiling point यानि जिसमें भाब में convert हो रहा है वह 100 degrees Celsius होता है तो इस पैमाने के लिए upper fixed point 100 degrees Celsius हुआ इस पैमाने में 0 से लेकर 100 degrees Celsius तक बराबर यदि खाचे में बाटा जाए यानि कि एक एक डिगरी Celsius के अंतराल में बाटा जाए तो इस पैमाने में total 100 खाचे होंगे 100 degree minus 0 degree करेंगे आप तो यह total इसमें 100 खाचे होते हैं जो अगला स्केल है वो डिगरी Fahrenheit स्केल है जिसे हम डिगरी लिखते हैं और capital letter में F से दर्शाते हैं यहाँ पर जो lower fixed point होता है वही जल का हिमांग ही होगा लेकिन इस पैमाने में जल का हिमांग 32 degree Fahrenheit लिया जाता है और जल का क्वाथनांग यानि कि उसका boiling point यहाँ पर 212 degree Fahrenheit होता है अब 212 और 32 इसका अंतर देखेंगे क्योंकि यदि हम प्रमाना बना रहे हैं तो बराबर अंतराल में खाचे खीचे जाने चाहिए तभी तो हम बराबर तरीके से मान कर सकते हैं किसी भी physical quantity का तो अगर हम 212 में 32 को दर्शाते हैं इस पैमाने में lower fixed point zero degree rumour होता है और upper fixed point 80 degree rumour होता है और इसमें total 80 खांचे होते हैं अब बात करते हैं Kelvin पैमाने की इसे हम Kelvin से दर्शाते केवल K लिखते हैं बाकी तीनों ही पैमानों में हमने degree लगाकर मान लिखा जैसे कि degree Celsius, degree Fahrenheit, degree rumour जब हम Kelvin की बात करते हैं यह ऐसा ही मातरक है और इसमें हम केवल capital letter K से दर्शाएंगे इसमें जो lower fixed point होता है वो 273.15 Kelvin होता है एक्शली 0.15 भी होता है लेकिन हम कभी कभार अपनी सहुलियत के लिए यह फिर general representation में 273 ही लिख देते हैं पर 0.15 इसका exact मान होता है और इसका upper fixed point होता है 373.15 Kelvin और इस प्रकार हम इस पैमाने में भी देखें तो टोटल इसमें 100 खाचे होते हैं यानि कि 100 equal scales होते हैं बराबर अंतराल में अब यह चारो पैमाने यह चारो ताप को ही represent कर रहे हैं इसका मतलब इन में संबंद होगा अब आईए देखते हैं इन में क्या संबंद है इन में संबंद को जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि exam में numerical questions आते हैं तो conversion आता है एक पैमाने का मान दिया जाता है जिसको दूसरे पैमाने में आपको convert करना होता है तो जब आप इनके बीच में संबंद जानेंगे तब ही आ क्या संबंद है पहले यह drive कर लेते हैं इस संबंद को derive करने के लिए हम special तरीके से लिखते जाते हैं ताकि आपको यह संबंद आसानी से याद हो जाए सबसे पहले जो पैमान हैं उसको लिखते जाएंगे और स्टार्टिंग पॉइंट इसमें माइनस करते जाएंगे और इ उनकी numerical value अलग अलग होंगे लेकिन यदि वो एक ही physical quantity को नाप रहें तो मतलब वो बराबर ही है जैसे कि आप लोग एक मीटर यदि नापते हैं और उसे centimeter में convert करना चाहते हैं तो एक मीटर बराबर 100 cm लिख देते हैं इसका मतलब वो physical quantity चेंज नहीं हो पाती physical quantity तो उतनी रह हैंगे तो यहाँ पर हम पहले लिखेंगे C बराबर F बराबर R बराबर K अब इन में सब में हम इसके starting point को यानि lower fixed point को घटा देते हैं तो C में हम minus करेंगे 0 degree Celsius क्योंकि इसका starting point 0 था F में minus 32 R में minus 0 और K में minus 273.15 कभी हम calculation करने के लिए केवल 273 भी लिखते हैं जिससे मैं आपको बताया और numerical question आप solve करेंगे तो आप वही लिखेंगे लेकिन इसका exact value point 15 लगा के ही आता है अब upon में देखते हैं जिवाइट करते हैं किससे जिवाइट करना है उर्धव बिंद और अधो बिंदू के बीच का अंतर या यू कहें कि इन पैमानों में कुल खाचो की संख्या अब Celsius वाले पैमाने में यदि हम उर्धव बिंदू को अधो उर्धव बिंदू से अधो बिंदू को सब्ट्राक्ट करें तो टोटल 100 खाचे आते हैं तो हम लिखेंगे 100 और Fahrenheit की बात करें तो 212-32 यानि कि 180 और यूमर में देखें तो 80-0 हो जाएगा यानि कि 80 और Kelvin में हम देखें तो 373.15-273.15 यानि कि टोटल यहां पर भी 100 खाच जाएंगे तो इस प्रकार हमने एक समिकरंट तयार कर लिया एक संबंद तयार कर लिया अब इसे और simplify कर देते हैं क्यो प्रकार मुले को उतना हमको numerical question solve करने में आसानी होगी यहां denominator में देखें तो यह सारे 20 के table में आ जाएंगे तो हम इसे 20 के table से cancel कर देते हैं या फिर common ले लेते हैं यह समझ लेते तो यह 20 के table में 100 कितने बर जाएगा 5 times यहां हम cancel करते हैं कितने times जाएगा 9 times और यहां 20 के table म हम देखें तो यह 4 times जाएगा 24 जाएटी और यहां हम 100 को देखें तो 25 is the 100 तो इस प्रकार हमने genome letter को और simplify कर दिया तो हमारे पास एक formula तायार हो गया और यह है c upon 5 equal to f minus 32 upon 9 equal to r upon 4 equal to k minus 273.15 upon 5 और इस समीकरण को आप बिल्कुल अपने दिमाग में रख लीजिए क्योंकि इसी समीकरण से हम एक पैमाने को दूसरे पैमाने में convert करते हैं अब एक पैमाने से दूसरे पैमाने में कैसे convert करेंगे इसको जानने के लिए चलिए हम इस पर अधारित numerical questions बनाते हैं प्रश्न निम्न तापों को कैल्विन पैमाने के ताप में परिवर्तित कीजिए माइनस 73 डिग्री सेल्सियस माइनस 273 डिग्री सेल्सियस 100 डिग्री सेल्सियस अब इन तीनों मानों को हम देखें तो ये तीनों डिग्री सेल्सियस में दिये गया है और इसे हमें कैल्विन में convert करना है तो हम उस संबंद को इस्तमाल करेंगे जो डिग्री सेल्सियस और कैल बराबर होगा k-273 और इसी संबंद को इस्तमाल करके हम करेंगे यहां से हम देखें तो और यहां से हम देखें तो c बराबर k-273 है तो k बराबर होगा c plus 273 तो इस प्रकार अब हम Kelvin पैमान में करने के लिए इस ताप में जो डिग्री सेल्सियस में धिया गया है उसमें 273 एड कर देते हैं इस प्रकार माइनस 73 प्लस 273 हो जाएगा 200 कैल्विन और इसी तरह से हम माइनस 273 डिग्री सेल्सियस को भी कनवर्ट करेंगे उसे हम 273 से एड कर देंगे तो फाइनली हमें आंसर मिलेगा 373 कल यह जो हमने विबिन नताप की पैमाने देखे इसमें दो फिक्स्ट पॉइंट थे एक लोवर फिक्स्ट पॉइंट और एक अपर फिक्स्ट पॉइंट को हमने जल का फ्रीजिंग पॉइंट लिया था और उनों अशुद्धियों पर भी निर्भर करते हैं यदि जल में हम घूलन शील अशुद्धिय मिला ले यानि कि सॉलूबल इंपूरिटी उसमें मिला दी जाए उस कंडिशन में यह दोनों ही चेंज हो सकते हैं और यदि यह दोनों चेंज हो गया तो यह पैमाने की सहायता स जो हम कैलकुलेशन कर रहे हैं वो मान भी गलत आता है यानि कि हमारे कैलकुलेशन में मिस्टेक हो सकते हैं और इसे लिए हम जल के त्रिक बिंदू का भी इस्तमाल करते हैं as a fixed point यानि कि हम दो स्थिर बिंदू के स्थान पर केवल एक स्थिर बिंदू लेते हैं और वो स्थ की तीनों अवस्था एक साथ एक ही ताप पर मौजूद होती है यानि कि जल ठोस अवस्था में भी होगा जल लिक्विड अवस्था में भी होगा यानि द्रव स्टेट में भी होगा और वास्प अवस्था यानि गैसी स्टेट में भी होगा यानि कि बर्फ पानी और गैस एक कि ताप में जब मिलते हैं तो उसे हम त्रिक बिंदू कहते हैं और इस बिंदू के अधार पर भी हम कैलकुलेशन कर सकते हैं यदि त्रिक बिंदू को एक fixed point मानकर हम इसका calculation करते हैं तो इसमें formula change हो जाता है और trick बिंदू ऐसा बिंदू है कि जिसमें जल में impurity भी mixed हो यानि कि soluble impurity में mixed हो मिली हुई हो घुलेंशिल अशुद्या तो उस समय त्रिक बिंदू पर कोई भी प्रभावन नहीं पड़ता जोतना है त्रिक बिंदू वह उतना ही रहता है इसलिए है त्रिक बिंदू का स्तमाल के जाता है और जब हम त्रिक बिंदू के आधार पर calculation करते हैं तो उसका formula कुछ अलग हो जाता है तो चलिए देखते हैं formula किस प्रकार change हो जाता है मान लिजे कि हमने ptr लिखा है यह triple point पर त्रिक बिंदू पर दाब है और यह दाब होता है 0.46 cm of hg यानि कि mercury और त्रिक बिंदू के संगत जो ताप होता है इसको दर्शात है ttr जो छोटा tr हमने लिखा है वो triple point को represent कर रहा है यानि कि त्रिक बिंदू को और यह capital T हमने जो लिखा है वो तापमान को represent कर रहा है और यह जो परमताब है इसे हम 273.16 स्केलविन लेते हैं त्रिक बिंदू के संगत और हम जानते हैं दाब की नियम के नुसार दाब का संबंध परमताब के साथ absolute temperature के साथ समानुपातिक होता है बच्चों यह absolute temperature क्या है इसके बारे में हम थोड़ा आगे चर्चा करेंगे पर फिलहाल जो हम capital T लिखते हैं वह परमताब होता है और स्मॉल टी हम लिखते तो वह साधरन जो हम ताप consider कर रहे हैं वह होता है तो जो प्रेशर का संबंध है absolute temperature के साथ वह समानुपातिक होता है और इसके आधार पर यदि हम दो अलग-अलग ताप लेते हैं T1 और T2 तो उसके संगत दाब को भी हम P1 और P2 लिखेंगे और दाप की नियम के नुसार कुछ इस प्रकार हम संबंद लिख सकते हैं P1 आपन P2 बराबर T1 आपन T2 क्योंकि P और T में समानुपातिका संबंद है और यह दि हम triple point के बात करें तो इस सूत्र को इस प्रकार लिखा जा सकता है P upon PTR equal to T upon TTR और य TTR और TTR का मान हमें मालूम है यह 273.16 केलविन तो इस फॉर्मूली में मान रख देते हैं तो योगर T बराबर 273.16 इंटू P upon PTR और इस फॉर्मूली में हम देखें कि PTR का मान भी हमको ग्यात है तो केवल हमको दाव मालूम हो तो उस आधार पर हम ताप की गणना कर सकते है मतलब ऐसा थर्मामेटर बनाया जाए जो त्रिक बिंदू पर अधारित हो तो हम केवल दाव कैलकुलेट करके तापमान का कैलकुलेशन कर सकते हैं तो अभी तक आपने जो थर्मामेटर देखा है जो आप यूस करते हो वह ऐसा रहता है कि आप उसको अपने बॉड़ी से ट टेंपरिचर को बता कर सकते हैं यह किसी भी वस्तु के ताप को हम बता सकते हैं तो इस प्रकार का थर्मामेटर आपने तो देखा ही है जिसमें की यह काच का बना हुआ होता है और इसमें पारा रहता है जिसके लेवल को आप नोट करते हैं और यह भी थोड़ा यूस करने म वहां पर किसी और कॉंसेप्ट में थर्मामेटर काम कर रहा था और यहां आपको स्क्रीन पर सीधा इक नंबर डिस्प्ले हो जाता है उसके आधार पर आप यहां पर रीडिंग नोट कर लेते हैं तो ऐसे ही और भी थर्मामेटर हमारे पास है और यह सारे अलग अलग सिधान्थ पर अधारीत है बच्चों थर्मामेटर कुछ बनाया जाता है तो उसमें ऐसे पदार्त का इस्तमाल किया जाता है जिसमें कुछ ऐसा गोड़ हो जो सीधे-सीधे ताप से संबंद रखे मतलब जिसका संबंद ताप के साथ linear हो, रेखी हो, यानि कि ताप बढ़ते जाएगा, तो उसमें भी increment होना चाहिए, मतलब उसमें भी वृद्धी होनी चाहिए, तो ऐसा एक example आपने पारा वाला देखा, वहाँ पर ताप बढ़ते जाता है, तो पारे के आयतन में वृद्धी होते जाती है, मतलब वहाँ पर हम लोग एक ऐसा गोण का इस्तमाल कर रहे हैं, जो ताप का आयतन के साथ है, मतलब प्रसार, इसको हम कहते हैं उसमे प्रसार, ऐसे ही और भी थर्मामेटर हमारे पास माजूद है, जैसे कि थर्मामेटर बनाने के लिए हम कृष्ण बॉड़ी, यानि कि ब्लैक बॉड़ी, कृष्ण पिंड कभी इस्तमाल करते हैं, कृष्ण बेंड क्या होता है बच्चों कि कम ताप में तो वो एब्सॉर्फ करता है, लेकिन जब ताप मान बढ़ने लगता है, तो वो एमीट करता है, और जितना ताप बढ़ाते जाएंगे, उतना वो रेडियेट करता है, कृष्ण बॉड़ी की खासियत होती कि जितना उस पर उश्मा, अपतित हो रही है, उस पर इंसिडेंट है, उतना ही वो रिफलेक्ट करेगा, एक्चुली वो एमीट करता है, उतना ही, तो इस गोण को भी हम इस्तमाल करते हैं थर्ममेटर बनाने के लिए, और भी बहुत सरे गोण हैं जिसके आधार पर थर्ममेटर का निर वराइटी के थर्ममेटर होते हैं, और गैस वाला थर्ममेटर भी मौजूद होता है, तो शायद ये किसी किसी स्कूल के लैब में भी मौजूद हो, तो इस प्रकार हम देखें कि बहुत सारे वराइटी के थर्ममेटर होते हैं, तो चलिए एक एक करके हम सारे थर्ममेटर को discuss करते जाते हैं सबसे पहला वला थर्मामिटर इससे तो आप भली भाती परीचित है यह पारा-थर्मामिटर है मर्कूरी-थर्मामिटर है दिखता कैसे है ऐसे काच का बना हुआ रता है नीचे एक बल्ब होता है बॉम जिसके अंदर पारा-भरा है आता है और इस expansion को हम ऊश्मिय प्रसार कहते हैं बच्चों ऊश्मिय प्रसार में जो आयतन प्रसार है उसके बारे में हम आगे और डिटेल में चर्चा करेंगे इसी चप्टर में तो फिलहाल आप यह ध्यान में रखिए कि यह जो पारा वाला thermometer है इसमें ऊश्मिय प्रसार का सिद्ध पानत लागो होता है और इसके आधार पर पारे में expansion होता है उसी को हम रीट करते हैं और उसके अधार पर हम temperature को नोट कर पाते हैं और इस प्रकार के thermometer में माइनस 30 डिग्री से से 300 डिग्री से तक के ताप का मापन कर सकते हैं जो अगले प्रकार का thermometer है वो गैस ताप मापी है यानि की गैस thermometer बचों जानते हैं कि किसी भी गैस की अवस्था को बताने के लिए table ्ट जरूरी है एक है pressure रेकित दाब दूसरा है Crypen यानि की वालिूम और तीसरा है ताफ यानि की temperature तो oppressor volume और temperature की सहयता से हम किसी फी गयस की अवस्था को अच्छी तरह से बता सकते हैं अब इस thermometer की सहयता से हमको ताप को नापना है तो बचे दो parameter एक बचा pressure यानि की दाप और दूसरा बचा of volume यानि की आइतन तो ये जो ग्यास था होता है यह दो प्रकार को होता है एक नियत दफे अब फर गस अपमापी और दूसरा नियत आयतन पर गसंपमापी क्योंकि अगर Це एक परामिटर विफिक्स कर देंगे तो दूसरे का सम्बंध डारेक्ली टैम्परेचर के साथ होता है यह प्रपोर्शनल होता है बचो इसी क्लास में आप आगे के चैप्टर में गैस से रिलेटेड कुछ नियमों को और जानेंगे तब आपको यह कॉंसेप्ट और भी ज्यादा क्लियर हो जाएंगे फिलहाल में आपको थर्मामीटर को एक्स्प्लेंड करने के लिए जो जो जरूरी कॉंसेप्ट है केवल उन्हीं पर ही प्रकाश डालूंगी और उसकी अधार पर यह थर्मामीटर कैसे काम करता है सिर्फ उसी पर ही चर्चा करूंगी तो जो इसमें एक वराइटी का थर्मामीटर होता है नियत आयतन पर गैस ताप मापी यानि कि यहां पर वॉल्यूम कॉं को छी यहां पर हमको केवल गैस के दाब को नोट करना हुता है और गैस के दाब के आधार पर ही हम ताप मान को कैल कुलेट करते हैं मतलब हम इस थर्मामीटर को जब किसी भी वस्तू के संपर्क में लाते हैं ऐसी वस्तू जिसके ताप मान में वृद्य होगी है फिर जैसे उसका तापमान अधिक होगा तो जैसे उसके संपर्क में आएगा तो धीरे धीरे ग्यास का दाब बढ़ते जाएगा और बढ़कर जिस quantity तक पहुचेगा जिस मान तक पहुचेगा उसके आधार पर हम वस्तु के ताप को कैलकुलेट कर सकते हैं तो यह जो फर्मामेटर होता है व दाब के नियम पर आधारी थी यानि की समानुपाती होता है परम ताप के और उसी के आधार पर यह थर्मामेटर काम कर रहा है और इस थर्मामेटर से जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो इस प्रकार के सूत्र का इस्तमाल करते हैं टी इक्वल टू पी डी माइनस पी P0 upon P100 minus P0 into 100 अब यह PT क्या है यह T degree ताप पर T degree Celsius पर गैस का दाब होता है और यह P0 0 degree Celsius पर गैस का ताप होता है और अबने जो P100 लिखा है वो 100 इन सबकमा यदि हमको ग्यात हो तो इस फॉर्मुले की सहता से हम उस वस्तु के ताप को क्यालकुलेट कर सकते हैं और इसी में अगले प्रकार का जो थर्मामेटर है वो नियत दाप पर गैस ताप मापी कहलाता है यानि कि कॉंस्टेंट प्रेशर गैस थर्मामेटर अब नाम से समझ में आ रहा है यहां पर क्या कॉंस्टेंट रहेगा प्रेशर कॉंस्टेंट रहेगा तो संबंद किसका आएगा आएंतन का ताप के साथ और यह संबंद भी रही होता है यानि कि ताप बढ़ते जाता है तो आएंतन में भी वृद्धि होती रहती है यदिखक gibi नियत और headlines see हम इन दोनों ही प्रकार के थर्मामेटर से ये दोनों ही प्रकार के थर्मामेटर गैस पर आधारित थर्मामेटर हैं पतलब गैस के से जोड़े सिधानतों पर आधारित थर्मामेटर ही है और इसकी साहता से हम ताप को ग्याद कर सकते हैं और इस थर्मामेटर के श्रेणी में ह और दूसरा है nitrogen gas thermometer, इसकी सहायता से हम और अधिक ताप का मापन कर सकते हैं, इसकी सहायता से हम 1500 degree Celsius ताप का भी मापन कर सकते हैं. अब अगली वराइटी के thermometer के बारे में चर्चा करते हैं, यह है platinum प्रतिरोध ताप मापी, यानि कि platinum resistance ताप मापी. बच्चो resistance के बारे में भी आप जानते होंगे कि प्रतेक चालक का अपना एक resistance होता है, प्रतिरोध होता है, और प्रतिरोध को हम simple शब्दों में समझें, तो धारा के प्रवाह में जो रुकावट आती है, उसे हम कहते हैं प्रतिरोध. और हम किसी भी चालक की बात करें, है तो वो चालक, यानि कि धारा का प्रवाह करते हैं, लेकिन उन में अपने अंदर खुद में ही एक resistance होता है, वो धारा के प्रवाह में एक रुकावट डालते ही हैं, और इसी रुकावट को हम प्रतिरोध के नाम से जानते हैं, यानि कि resistance कहते हैं, तो यहां पर भी प्लैटिनम तार को हम इस्तमाल करते हैं, और जब धारा इसमें से प्रवाहित होती है, तो इसका अपना एक प्रतिरोध होता है, और उसके आधार पर ही हम ताप को मेजर करते हैं, एक्चुली हमने प्लैटिनम के इस प्रतिरोध गुण को लिया ह और यह गुण भी ताप के साथ directly संबंधित होता है मतलब रेखिये संबंध रखता है लगता बढ़ाने से प्रतिरोध बढ़ता है इसके बारे में डिटेल में चर्चा आप क्लास 12 में करेंगे और आप वहां पर देखेंगे कि जो प्रतिरोध होता है उसका ताप के साथ क्या संबंध होता है तो इस प्रकार का आपको समीकरंट देखने को में लेगा इस समीकरंट कहां से आया उसके बारे में डिटेल में हम यहां चर्चा नहीं करेंगे केवल आप सूतर पर फोकस करिए व्योंकि सूतर के आधार पर ही थर्मा मेटर के बारे में हम आगे चर्चा करन वो 0 degree Celsius ताप में किसी विवस्तू का प्रतिरोध बताता है यह हम बात कर रहे है प्लाटिनम की तो यह जो R0 है यह 0 degree ताप पर प्लाटिनम का प्रतिरोध बताएगा यह T तो ताप ही है और यह जो अलफा हम लिखे हैं इस क्वांटिटी को हम कहते हैं तेंपरिचर कोफीशंट और यह किसी भी कि चालक के पहचान होती है यह जमाटिनम की लिए बात कर रहे हैंग तो आलफा का मांबिय। प्लैटिनम के लिए एक विशिष्ट पहचान होगी तो ये एक नियतांक राशी है जो कि डिपेंट करती है आपने कौन सा मटिल इस्तमाल किया है क्योंकि यहां पर हमने प्लैटिनम की तार लिए तो अलपा जो है वो प्लैटिनम के लिए टेम्परेचर कोफिशंट आफ रज इन्टू हन्ड्रेड अब यहां पर आपर एक चिन्न का विशेश मतलब यहां पर आ लिखा यह टी ताप पर प्रती की सहाथा से हम यह जो प्लाटिनम प्रतीरोध ताप मापी है उसका इस्तमाल करके ताप का मापन कर सकते हैं और इस प्लाटिनम प्रतीरोध ताप मापी की सहाथा से minus 200 degree Celsius से 1200 degree Celsius तक की range की ताप का मापन किया जा सकता है अब अगली वराइटी का थर्मा मेटर है ताप यूग में ताप मापी यानि कि यहां पर जितना जरूरी है उस पर फोकस डालते हैं वेग्यानिक सी बैक ने कुछ धातुओं को एक श्रेणी की रूप में अरेंज किया और उन्होंने बताया कि इस रेणी में से कोई भी दो धातुओं को लेकर येदि हम पेयर कर दें पेयर कैसे करेंगे इन धातुओं के द आप लुट पन हो जाता है वीवा बल मतला विद्दु वाहग बल और सिंपल सब्सक्राइब में हम समझे तो एक ऐसा श्रोत उत्पन हो जाता है जो विद्दुधारा को प्रवाहित करता है जैसे आपने बैटरी में देखाया बच्चों कि एक प्लस और एक माइनस टर्मिन जो है वो विभव अंतर उत्पन करते हैं और उसके कारणी धारा प्रवाहित होती है तो हम बैटरी को एक विद्दुश्रोत कहते हैं वैसे ही यहां पर भी एक विद्दुद वाहग बल उत्पन होता है जो कि आवेश को तार में प्रवाहित करता है यह यू कहें कि उसके में धारा प्रवाहित होती है और इस धारा के मान को नोट करकी ही हम इन दोनों संधियों के बीच में टैंपरेचर के डिफरेंस को पता कर पाते हैं इसलिए जनरली इस धर्मकुपल से जिब हम काम करते हैं तो एक संधी को हम जीरो डिगरी सेल्सियस पे रख देते हैं ताकि उ भी ताप आप ग्याद कर रहे हो वह एक्जैक्ट हो मतलब आपने सौ डिगरी अगर कैलकुलेशन किये हैं तो जीरो और सौ का डिफरेंस करेंगे तो वह सौ ही आएगा मतलब आप एक्जैक्ट मापन कर सकेंगे तो इस प्रकार हम धर्मकुपल की सहयता से किसी भी वस्तु क यह ताप को ग्याद कर सकते हैं तो बेसीकली यह जो धर्मकुपल होता है यह सीवैक प्रभवाव पर अधारित है इसे सिद्धान्त पर यह कारी करता है और यह डिपेंड करता है कि आपने इस सीवैक श्रेड़ी में कौन से दो धातुओं को चुना है यादी आप पेयर को कर देते हैं आपने copper और iron लिया है या फिर आप कभी कोई anti money और बिस्मत का पेर ले ले रहे हैं तो इस आधार पर यह थर्मकपल से जो टाप का मापन किया जाता है उसके range में फर्क आ जाता है और इसी आधार पर हम देखें तो थर्मकपल से जो थर्ममेटर निर्मित किया जाता है वो माइनस 200 डिग्री से से 1600 डिग्री सेल्सियस तक की रेंज का मापन कर सकता है अगले प्रकार का जो थर्ममेटर है उसे हम वाश्प दाब ताप मापी की नाम से जानते हैं यानि कि वैपर प्रेशर थर्ममेटर यह ऐसा थर्ममेटर है जो वैपर प्रेशर पर आधारित है एक्ट्वली जो संत्रि वाश्प दाब होता है यानि कि सैचूरेटेड वैपर प्रेशर वह डेरेक्ली निर्भर करता है ताप पर और इसी को ही लेकर इस प्रकार के थर्ममेटर को बनाया जाता है यह थर्ममेटर माईनस टु सेवंटीथ हमें डिग्री सेल्सियस से माईनस जोन फिफ्रिव्टर ड अलग-अलग सिध्धान पर कारे करते हैं पर सब में एक चीस कॉमन है इन में ऐसा गोण है जो डैरेक्टली ताप पर निर्भर करता है और इन सारे थर्मामेटर्स में हमने अलग-अलग फॉर्मले में यूज किये तो चलिए वच्चों जो हमने त्रिक बिंदो पर आधारित फॉर्मला देखा था उस पर एक निमेरिकल कोश्चन बनाते हैं